क्या हाल है दोस्तों? <laughs> I know बहुत मुश्किल समय है if you are a Chelsea fan और जिस तरीके से चीज़ें आ रही हैं सोशल मीडिया पे, जिस तरीके की न्यूज़ आ रही है दिन पर दिन और हर घंटे में जो चीज़ें हैं वो चेंज होती जा रही हैं तो it's not an easy time to be a Chelsea fan. Rival fans को और जो लोग चाहते हैं कि Chelsea अच्छा ना करे उनके लिए तो भाई एक पार्टी का टाइम है, क्रिसमस हैज़ अराइव्ड अर्ली उनके लिए तो। और मतलब यही है कि इस समय Chelsea जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत में है, हम सबको पता है। एक मैं पॉइंट जो है वो बोलना चाहता हूँ इन Sanctions को लेके। कल बहुत बात करी, हर पॉडकास्ट पे बात करी, एक मैंने सेपरेट वीडियो भी किया करण सिंह मैजिक के साथ, मुझे करने का अपॉर्चुनिटी मिला तो उनके भी मैंने थॉट्स लिए उस पर। तो हम सभी एज Chelsea Fans काफ़ी डिसअपॉइंटेड है इस पूरी सिचुएशन से। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि ये जो Sanctions हैं ये एक दोगलापन है, बहुत बड़ा दोगलापन है, क्योंकि यदि आपने फ्रीज ही करना था Chelsea के एसेट्स को तो पूरा ही फ्रीज कर देते, आपको Chelsea को कम्पीट ही नहीं करने देना था। आप क्या कर रहे हो, Chelsea को कम्पीट करने दे रहे हो सारे कॉम्पिटिशन्स में, कैफेटेरिया आपका चालू है लेकिन आपने शॉप बंद कर दिया है, आप टिकट की सेल अलाउ नहीं कर रहे और किसी भी तरीके का ट्रांजैक्शंस प्लेयर्स को लेके नहीं हो सकता, इवन if it means कि हम कोई कॉन्ट्रैक्ट ऑफर करना चाहें किसी एग्जिस्टिंग प्लेयर को तो वो भी अलाउड नहीं है। तो बात ऐसी है कि अगर आपको पनिश करना था तो आपको क्या करना था कि जब तक ये Sanctions लगे हुए हैं आपको Chelsea को पेनल्टी देनी चाहिए थी, उस दौरान जितने भी मैचेस हैं फॉरफिट करना चाहिए था, तो लगता कि हाँ यार कितने सही Sanctions लगाए हैं और मतलब बिल्कुल ही यहाँ पर तो भैया Chelsea के लिए दिक्कतें हो गई हैं। आपने क्या किया है, क्योंकि भाई Chelsea जो है वो पैसा तो पंप करता ही इकोनॉमी में, बहुत सारे फैंस जुड़े हुए हैं इससे, Premier League को और ज़्यादा ग्लैमराइज करता है Chelsea, तो आपको उस चीज़ पे सफ़र नहीं करना है क्योंकि आपकी व्यूअरशिप कम हो जाएगी, लेकिन आपको यूं Chelsea को पीनलाइज करना है, मतलब आपने Sanctions लगा दिए because champions of Europe है, चैंपियंस ऑफ वर्ल्ड है, तो उनका खेलना तो जरूरी है। तो इनके एक्सपेंसेस सारे हम करेंगे, डेट इन पर डाल देंगे, दो महीने में इनकी इतनी हालत खराब कर देंगे फाइनेंशियली कि ये बिल्कुल कर्जे में यहाँ तक डूब जाएं, लेकिन इनको कोई इनकम हम क्रिएट नहीं करने देंगे किसी भी तरीके की, ना मर्चेंडाइज की सेल से ना टिकट की सेल से। तो दिख रहा है और एक बहुत ही अजीब तरीके का पॉलिटिकल एजेंडा है जो चलाया जा रहा है और वो दिख रहा है कि भाई कितना ज़्यादा प्रेशर है यूके की गवर्नमेंट पे, तो वो इस सब चीज़ों से जो है वो अपने आप को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं और एक फालतू का स्टेटमेंट दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो हमने कितना बड़ा एक स्टेप उठाया है, जिससे फ़र्क तो किसी को नहीं पड़ रहा, सिर्फ Chelsea Fans को पड़ रहा है, जो Chelsea में एम्प्लॉयड लोग हैं उनको पड़ रहा है। और दूसरी चीज़ ये है कि आप अभी तक जो Russia से तेल आ रहा है, जो गैस की सप्लाई आ रही है, उस पर तो आपने कोई रोक लगाई नहीं है, आप अभी भी उन्हीं की रिसोर्सेज यूज़ कर, लेकिन आपको यहाँ पर एक रशियन ओनर से प्रॉब्लम है। तो ये एक थोड़ा सा जो है मेरे को समझ नहीं आया कि क्या रुख है यूके गवर्नमेंट का, क्योंकि बैन करना था तो पूरा करना था, ये आधा अधूरा बैन मेरे समझ नहीं आता है।
दूसरा मैं Chelsea Fans को कहना चाहता हूँ कि guys please stay strong, stay very very strong, और हम इससे कम बैक ज़रूर करेंगे। वर्स्ट केस सिनेरियो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। वर्स्ट केस सिनेरियो है कि जो हमारा क्लब है वो एडमिनिस्ट्रेशन में चला जाएगा, सब कुछ हमको लिक्विडेट करना पड़ेगा। एडमिनिस्ट्रेशन में जाने का मतलब है कि क्लब को normal day to day basis पे रन करने के लिए अपने सारे एसेट्स बेचने पड़ते हैं, वो चाहे प्लेयर्स हों, चाहे उनका खुद का स्टेडियम हो, चाहे और भी चीज़ें हों, जैसे अभी रेंजर्स के साथ हुआ था कुछ टाइम पहले। तो वर्स्ट केस सिनेरियो ये है। फिर आपको एक नौ पॉइंट की पेनल्टी भी लगती है नए सीजन स्टार्ट होने से पहले, तो माइनस नाइन पॉइंट से आप अपना सीजन स्टार्ट करते हैं with all your assets gone और your players gone. तो I think उतनी खराब तो सिचुएशन नहीं होगी Chelsea की। Roman Abramovich जो है वो पहले ही बेच देंगे, ऑल्दो उनको कुछ भी इससे पैसा नहीं मिलेगा, दो ढाई बिलियन पाउंड का जो सम है वो कोई इतनी आसानी से जाने नहीं दे सकता। बट ये एक बहुत ही अजीब सा प्लॉय है उस <laughs> पैसे पे होल्ड करने का यूके गवर्नमेंट का। तो ये तो होता हुआ दिख नहीं रहा। तो क्या होगा, मुझे लगता है कि ये कुछ दिन चलेगा और कुछ एक तरीका निकल आएगा जिसके अराउंड जो है एक सॉल्यूशन निकल जाएगा, and we will circumvent away और we will come out of this. क्योंकि अगर ये चलता रहा तो Chelsea मतलब नीचे जाएगी, डूब जाएगी, और वर्स्ट केस सिनेरियो हम रेलीगेट भी हो सकता है। लेकिन घबराना नहीं है बिल्कुल भी, कोई किसी भी चीज़ की चिंता नहीं करनी है, क्योंकि ये ना आपके हाथ में है ना मेरे हाथ में है, ये किसी के भी हाथ में नहीं है। हम Chelsea Fans कुछ नहीं कर सकते। The only thing we can do is pray and pray for our club to be in good hands after Roman Abramovich is gone. क्योंकि I don't see Roman Abramovich staying. बहुत लोग ये कह रहे थे कि, मेरी भी एक थ्योरी थी कि ये हो सकता है कि प्रेशर बनाने का तरीका है, कुछ दिन में जब सिचुएशन डी एस्केलेट हो जाएगी तो शायद Roman Abramovich फिर से आ जाएं और he will still be the owner of Chelsea football club. ऐसा मुझे लगता नहीं है कि होगा, क्योंकि इतना ज़्यादा प्रेशर क्रिएट कर दिया है कि even if he comes back तो वो एक इतनी नेगेटिव पब्लिसिटी हो गई है और इतना ज़्यादा मतलब एक मैं कहूँ एंटागनाइज कर दिया गया है Roman Abramovich को, विलन बना दिया गया है कि अगर सब कुछ ठीक भी हो जाता है, एंड बाय the way यार war ends as soon as possible, मतलब अच्छा नहीं लगता है कि इतना सब कुछ हो रहा है, तो अगर सब कुछ ठीक भी हो जाता है उसके बाद भी I don't think Roman Abramovich will stay, क्योंकि इतनी सारी जो चीज़ें हैं वो ख़राब हो चुकी हैं। The only people that will suffer is the employees who are working with Chelsea football club and us fans around the globe, जिनको इस क्लब की परवाह है। क्लब जो है Roman Abramovich से पहले भी था, क्लब Roman Abramovich के टाइम पे नई ऊंचाइयों को छुआ, और क्लब जो है Roman Abramovich के बाद भी होगा। अच्छा होगा बुरा होगा ये पता नहीं, लेकिन हमको as football fans, as Chelsea fans घबराना नहीं है और हिम्मत रखनी है, और जो होगा देखा जाएगा यार, ठीक है कोई बात नहीं। अब अगर आपके और मेरे हाथ में हो तो हम चिंता भी करें। मेरे को तो लग रहा था कल अब नॉरिच से हारेंगे, प्लेयर्स की मेंटालिटी को जो है बड़ा धक्का लगा हुआ, लेकिन नहीं यार, देख के लगा कि players are willing to give everything on the pitch. और थॉमस टूकल का इंटरव्यू भाई, जब तक हमारे पास शर्टें हैं, जब तक हमारे पास एक बस है गेम तक पहुंचने के लिए, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हम जो है बिल्कुल अपना जान लगा देंगे, जी जान लगा देंगे। और ये जर्सी देखो ना यार, कितनी बढ़िया लगेगी अगर ये थ्री हट जाएगा तो, मतलब अच्छी लगेगी यार, plain jersey old school type की, जैसे रोमा की जर्सी थी बिना स्पॉन्सर की, कितनी सही लगती थी। तो just look at the positives. और जो भी है ठीक है, क्लब डूबता है नहीं डूबता है, डूबेगा तो ऑब्वियसली मतलब ठीक है यार, जितना देखो रोना था मैं रो चुका, जितना मुझे दुख मनाना था मैं दुख मना चुका। It's just hilarious after a point जो हो रहा है, मतलब उसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है ना, तो जब लॉजिक नहीं होता तो only thing you can do is laugh और जस्ट आप देखो कि क्या होता है। तो मैं देखना चाहता हूँ कि ये नया एरा है जो Chelsea का पोस्ट Roman Abramovich, उसमें क्या होता है। तो क्या Roman Abramovich जो है वो क्लब की ओनरशिप को नहीं छोड़ेंगे, क्या वो यूके गवर्नमेंट के हाथ में दे देंगे और अपना पैसा जो है उसको जाने देंगे? अगर वो बहुत ही ज़्यादा पैशनेट हैं क्लब के लिए, जो कि वो हैं, तो मुझे लगता है कि वर्स्ट केस सिनेरियो में तो वही करना पड़ेगा। This means कि उनको डायरेक्ट घाटा है ढाई से तीन बिलियन पाउंड का, और नए ओनर्स आ जाएंगे, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो मतलब चीज़ें जैसे चल रही थी वैसे चलेंगी, depends on the owners ambition और ओनर्स क्या चाहते हैं वैसे होगा। वर्स्ट केस सिनेरियो, एसेट्स जब तक फ्रोजन रहते हैं मई 2022 तक, तो क्लब जो है एडमिनिस्ट्रेशन में चला जाएगा, लिक्विडेट हो जाएंगी चीज़ें, और जैसे तैसे मतलब फिर क्या फ्यूचर होगा, क्योंकि अगर Roman Abramovich और उनकी कंपनी इसमें पैसा इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगी तो how the club will run, that is an interesting proposition. But even if everything goes down, everything goes south, मैं और मेरे जैसे लाखों Chelsea Fans इस क्लब को कभी सपोर्ट करना बंद नहीं करेंगे, क्योंकि ठीक है, मैं जब Chelsea fan बना था तो मेरे को नहीं पता था कि Roman Abramovich इसके ओनर हैं, और मेरे को नहीं पता था कि Roman Abramovich के आने के बाद हमने इतनी ट्रॉफीज जीती हैं और उनके पैसे से हम चैंपियन बने हैं। मेरे को टीम अच्छी लगी, मुझे कुछ कनेक्ट किया और मैं इसका फ़ैन बना। तो first of all I don't need to justify, और no Chelsea fan needs to justify कि why they are a fan of this football club. और not only Chelsea fans, अगर आप किसी भी टीम को सपोर्ट करते हो आपको कोई भी जस्टिफिकेशन देने की ज़रूरत नहीं है। Thanks to all the fans, specially the non Chelsea fans जिन्होंने सपोर्ट दिखाया इस दौरान, चाहे वो Manchester United के फैंस हो, Liverpool के फैंस हो, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, अलग अलग क्लब्स के, आर्सेनल के कुछ फैंस ने मेरे को डीएम किया कि भाई एज राइवल्स मतलब ये हमको कभी भी Chelsea पसंद नहीं है, लेकिन ये जो हो रहा है this is absolutely unfair और हमको अच्छा नहीं लग रहा। तो यार ये this means a lot, thank you so much. और बहुत ही पॉजिटिव कमेंट्स आए हैं इस बार तो ज़्यादातर, तो thank you so much. ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखें, और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं Chelsea Fans, जो भी आपके भाई लोग हैं यार, उनको आप थोड़ी सी हिम्मत दें, क्योंकि यही टाइम है जब सारा फुटबॉल एक साथ आए। और अगर आप अग्री नहीं करते हैं इससे तो ठीक है, बट आप ये देखिए कि इस सबसे एक Chelsea fan को कितना फ़र्क पड़ता है। और it's not Chelsea football club who is invading Ukraine right now, it is Russia. तो ठीक है, जो भी होना चाहिए Russia के साथ होना चाहिए। Chelsea football club should not suffer because of that, and even if we suffer, even if the damage is irreparable, कोई दिक्कत नहीं है। It is all about this, it is all about this batch, this Chelsea football club. तो हमेशा हम इस क्लब को सपोर्ट करेंगे, इसके साथ बने रहेंगे।
और just take it as it comes, देखते हैं क्या होता है। ज़्यादा लोड नहीं लेना है, मैं फिर से कह रहा हूँ, ज़्यादा दिमाग ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, चिल रहो, जो होगा देखा जाएगा। डब्ल्यू डब्ल्यू ई स्ट्रीम करने वाले हैं हम थोड़े दिन में, उसको देखो, एंजॉय करो। फीफा की हमारी स्ट्रीम्स देखो, एंजॉय करो। हम जो करते हैं आपके सामने कंटेंट लाते हैं उसको एंजॉय करो, चिल रहो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब बढ़िया हो जाएगा। चलिए गाइस, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक अपना ध्यान रखें। छोटा सा मैसेज था मेरी तरफ से, आ, मुझे समझ नहीं आया था क्या बोलूं, तो जो भी है दिल से बोला है। I hope आपको पसंद आया हो। मिलेंगे जल्दी, टिल then अपना ध्यान रखें, take care and don't forget to keep the blue flag flying high.